नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों, आरजीपीवी लेटेस्ट अपडेट में मैं आपको एग्जाम से संबंधित लेटेस्ट जानकारी बताने वाला हूं, जो कि नई दुनिया न्यूज़पेपर में आई हुई है। तो दोस्तों, यह जानकारी आपके एग्जाम से संबंधित है। तो दोस्तों, जो भी छात्र मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाला लेटेस्ट नोटिफिकेशन दोस्तों आपको समय से मिल सके। और दोस्तों, आपको आपके सब्जेक्ट से संबंधित एमसीक्यू pk classes में उपलब्ध हैं, जो कि आप देख सकते हैं। तो नोटिस है दोस्तों, राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की मंगलवार से बीटेक, बी फार्मा सहित अन्य कोर्सेज की सातवें आठवें सेमेस्टर की ऑनलाइन परीक्षा शुरू हुई। इन परीक्षाओं में 24,308 विद्यार्थियों को शामिल होना था, लेकिन चौबीस हज़ार संतावन विद्यार्थी शामिल हुए। इनमें से ऐसे कई विद्यार्थी थे जिन्हें आईडी पासवर्ड देने के बाद भी नेटवर्क न मिलने के कारण लॉगिन नहीं हो सके, इसलिए वे सुबह की पाली की परीक्षा नहीं दे पाए। आरजीपीवी प्रबंधन का कहना है कि कुछ विद्यार्थी ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, इस कारण नेटवर्क न मिलने के कारण वे ऑनलाइन परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए। विवि द्वारा सॉफ्टवेयर के माध्यम से विद्यार्थियों का प्रश्न पत्र हल करने के दौरान हर तीस सेकंड में फोटो खींचा गया ताकि वे नकल न कर सकें या किसी दूसरे को बैठाकर परीक्षा न दे सकें। इधर परीक्षा जमा नहीं होने के कारण तीन हजार विद्यार्थी परीक्षा से वंचित रहेंगे। विवि प्रबंधन ने यह इंतजाम किया था कि संसाधन मौजूद नहीं होने पर विद्यार्थी आरजीपीवी से संबद्धता प्राप्त किसी भी कॉलेज में पहुंचकर ऑनलाइन परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। यह परीक्षा तीन पालियों में आयोजित की गई है। पहली पाली सुबह ग्यारह दोपहर एक बजे तक चली, दूसरी पारी दो से चार बजे तक और अंतिम पारी शाम पाँच से सात बजे तक। व्यवस्थाओं की पोल खुली, पचास प्रश्न ही खुल पाए। ऑनलाइन परीक्षा के पहले दिन आरजीपी व्यवस्थाओं की पोल खुल गई है। साठ साठ प्रश्नों के पेपर में अनेक विद्यार्थियों के अनेक विद्यार्थियों के पास चालीस से पचास प्रश्न ही खुल सके। वहीं विद्यार्थी ऑटो सबमिशन के कारण भ्रमित हुए हैं, क्योंकि उनके पास पेपर सबमिट होने की रिपोर्ट नहीं मिल सकी है। तीन पाली में होने वाली परीक्षा में विद्यार्थियों को आधा आधा घंटे विलंब से लॉगिन हुआ। विवि ने ढाई सौ प्रश्न बैंक बनाए थे। इसमें से किसी को अगर साठ प्रश्न नहीं मिले हैं तो वह विवि में आवेदन दे सकता है। साथ ही नेटवर्क न मिलने के कारण कुछ विद्यार्थी परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए हैं, उनके लिए दोबारा परीक्षा लिए जाने का निर्णय किया जाएगा। प्रभात पटेल, परीक्षा नियंत्रक, आरजीपीवी। तो दोस्तों, ये हमारे उन छात्रों के लिए अच्छी न्यूज है, उनके लिए मीन्स नेटवर्क, साथ ही नेटवर्क ना मिलने के कारण कुछ विद्यार्थी परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए, उनके लिए दोबारा परीक्षा लिए जाने का निर्णय होगा, जो कि बाद में लिया जाएगा। तो दोस्तों, ध्यान रखें, केयरफुली एग्जाम दें, समय से एग्जाम लॉगिन करें और अपना ध्यान रखें। Thank you. और RGPV exam app download करके रखें, जिससे जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आता है आपको मिल सके। और pk classes चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। Thank you.